नाथ को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। नाथ के आप दो मतलब निकाल सकते हैं। एक तो किसी का जो स्वामी होता है या भगवान होता है या रक्षक होता है, या कई बार महिलाएं अपने पति को भी नाथ कहती हैं। तो अगर आप रक्षक, भगवान या स्वामी को नाथ कहते हैं तो इसके लिए आप God, Lord या Master का इस्तेमाल कर सकते हैं। पति को नाथ कहते हैं तो आप हस्बैंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा महिलाओं द्वारा नाक में पहना जाने वाला एक छल्ला होता है, एक आभूषण होता है, गहना होता है, इसको आप nose ring कह सकते हैं। इसको नाथ या नथ कहा जाता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।